Hello dear students, welcome in Dream High Academy. तो जैसा कि हमने देखा कि आपके जो डेट शीट्स है वो बहुत ही नज़दीक आ रहे हैं, आपके एग्जाम्स भी बहुत नज़दीक आ रहे हैं, आपके डेट शीट्स आउट हो चुके हैं, ठीक है ना। तो बहुत आ, आ, हम अपना जो लेक्चर सीरीज़ है उसको रिज्यूम कर लेंगे और इसकी बहुत डिमांड थी, ठीक है ना। लेक्चर सीरीज़ हम अपना रिज्यूम कर लेंगे और आपकी अगर कोई भी डिमांड होगी आगे भी किसी भी लेक्चर में आप कमेंट में हमें बता दीजिएगा एंड वी विल ट्राई कि हम उसको भी कवर कर पाए। तो आज चलिए हमने जो अपना काम किया था पिछले, हमने computer जो आपके हर एक एग्जामिनेशन में है हमने इसको सिलेक्ट किया था और बाकी जीएस के भी कुछ लेक्चर्स आपको अवेलेबल है, आप जाके हमारे चैनल पे देख सकते हो, ठीक है ना। तो computer का एक बाज़ाब्ता हमने एक प्ले लिस्ट बनाया है, वहाँ पे आपको ट्वेल्व लेक्चर्स इसके अवेलेबल होंगे एंड टू एमसीक्यू सेशन भी हमने इस पर किए हैं, ठीक है ना। वो आप हमारे इसी चैनल पे Dream High Academy पे आप जाके प्लेलिस्ट चेक करिए और computer के लेक्चर्स आपको सारे के सारे मिल जाएंगे, ठीक है ना। बहुत ही अच्छा मटेरियल है, I hope कि आप एक अच्छा इस मटेरियल को पढ़ के एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। तो लास्ट अगर लेक्चर में आपको याद दिलाओ, लास्ट वाला हमने किया था लेक्चर नंबर ट्वेल्व जो था हमारा, वो computer स्टोरेज के अंडर किया था हमने, ठीक है ना। इसको हमने कवर किया था, computer स्टोरेज को हमने लास्ट अपने सेशन में कवर किया था। ओके, जो नए हैं, जो पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं, मैं उनको सजेस्ट कर लूँगा कि आप पहले उन लेक्चर्स को एक बार गो थ्रू करिए, प्लेलिस्ट पे आपको सारा कुछ मिल जाएगा। ओके, तो चलिए अब स्टार्ट करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे आप, आप लोगों का। चलिए देखो, आज हम पढ़ने जा रहे हैं computer सॉफ्टवेयर, जो कि आपके सिलेबस में अलग से लिखा हुआ है computer सॉफ्टवेयर, ठीक है ना, अलग से पढ़ना है और इसको इन डिटेल पढ़ना है, वही इसको इस चीज़ को हम यहाँ पे आज कवर करने जा रहे हैं। जब भी मैंने आपको सबसे पहले वो आर्किटेक्चर वाला बता दिया था सबसे पहले लेक्चर्स में कि आर्किटेक्चर ऑफ computer क्या होता है, डायग्राम ऑफ computer क्या होती है, तो उस पर हमने देखा एक इनपुट सिस्टम होता है, एक आउटपुट सिस्टम होता है, एक प्रोसेसिंग यूनिट होती है, ठीक है ना। तो उसके बाद भी मैंने आपको दो चीज़ें बताई कि computer के मेन दो कंपोनेंट जो है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। माय डियर स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों को आज तक समझ नहीं आया था कि हमने क्या किया, हमने हार्डवेयर वाला अपना कंपोनेंट कंप्लीट किया, ठीक है ना। अब हम सॉफ्टवेयर की ओर जा रहे हैं। मैंने पहले जो आपको बता दिया कि computer के मेन दो कंपोनेंट्स हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर वाला कंपोनेंट हमने कंप्लीट किया, तो अब आपको समझ आया होगा हार्डवेयर क्या होता है, इसकी सारी प्रॉपर्टीज़ आपको समझ आया होगा। टेंजेबल पार्ट, क्यों टेंजेबल पार्ट, क्योंकि हमने अब तक जो भी पढ़ा अपने लेक्चर्स में, हमने देखा हर एक चीज़ को हम टच कर सकते हैं, हर एक चीज़ की फिजिकल शेप है, हर चीज़ को हम आंखों से देख सकते हैं, ठीक है ना। So that is the hardware component. Okay, जैसे कि इनपुट डिवाइसेस थे आपके, आउटपुट डिवाइसेस थे, स्टोरेज डिवाइसेस थे, इन सब चीज़ों को हमने हार्डवेयर बता दिया कलेक्टिवली। ओके, तो आज हम जा, जान लेंगे सॉफ्टवेयर। तो इसी का इन कंट्रास्ट है आपके हार्डवेयर का, इन कंट्रास्ट क्या होता है सॉफ्टवेयर। चलिए इसको डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले इंटेंजिबल पार्ट, सबसे पहले हमने पहले वाले लेक्चर में भी देख लिया था कि सॉफ्टवेयर जो होता है वो इंटेंजिबल पार्ट होता है। ओके, मतलब हम इस, इसकी मतलब इसको हम टच नहीं कर सकते हैं, अपने सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते। इसको मैं यहाँ ले आता हूँ। चलिए, इनटेंजिबल पार्ट होता है। और देखिए सॉफ्टवेयर में क्या होता है कि सॉफ्टवेयर इंटेंजिबल पार्ट होता है, हार्डवेयर में देखा हमने टेंजिबल पार्ट होता है, मतलब कि हम सॉफ्टवेयर को टच नहीं कर सकते हैं, वही हुआ इंटेंजिबिलिटी होती है, इसकी कोई फिजिकल शेप नहीं होती है, ठीक है ना, और it can not be seen with the naked eyes, ठीक है, जो जिस हिसाब से भी आप इसको रिलेट कर पाओगे। खैर वो इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। अब देखिए क्या होता है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात बताने में जा रहा हूँ आप लोगों को। सबसे पहले देखिए कुछ इस प्रकार से आपको मिलेगा set of commands, set of instruction, हाँ यहाँ पे मैंने बना दिया। देखो सॉफ्टवेयर कैसे बनता है। पहले कमांड्स, यानी कि बहुत सारे हम computer को कोई कमांड देते हैं, ठीक है ना, बहुत सारी कमांड को हम मिला के सेट ऑफ कमांड्स, ठीक है, कमांड्स मिल जाती है तो वो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस बनाती है। इंस्ट्रक्शंस मतलब computer के पास इंस्ट्रक्शंस आते हैं कि आप इसको किस तरह से एग्जीक्यूट कर लोगे इस प्रोसेस को। Set of instructions set of program बनाती है, ठीक है ना, और सेट ऑफ प्रोग्राम्स का आपका सॉफ्टवेयर बन जाता है। ये चीज़ आप याद रखेंगे प्लीज़, ठीक है ना। बहुत बार आपके एग्जाम्स में ये पूछा गया है कि software is set of commands, set of instructions या सेट ऑफ प्रोग्राम्स, तो most appropriate answer is set of programs. लेकिन बहुत बार मैंने इस तरह से भी देखा है कि वहाँ पे प्रोग्राम का ऑप्शन नहीं होता है, आपको सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस दिया होता है, और कभी कभार हम सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को ही सॉफ्टवेयर बोलते हैं simply. Okay, set of command आपका कभी सॉफ्टवेयर नहीं हो सकता है, बल्कि सेट ऑफ कमांड क्या होती है, कमांड्स मिलके एक इंस्ट्रक्शन बनाती है, तो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस मिलके एक सेट ऑफ प्रोग्राम बनाते हैं और सेट ऑफ प्रोग्राम्स बना के एक आपका सॉफ्टवेयर बनाते हैं। Okay, I hope this point is clear. Okay, चलिए फिर next is that software is a collection. अब देखो सॉफ्टवेयर क्या होता है, मैंने पहले भी आपको बता दिया था और आज फिर से बताता हूँ, देखिए कंफ्यूजन दूर करवाऊंगा। सॉफ्टवेयर क्या होता है, जब आपने इंस्ट्रक्शंस की बात की, सर ये सेट ऑफ प्रोग्राम्स है या इंस्ट्रक्शंस होती है। इंस्ट्रक्शन क्या होता है, गाइडलाइन होती है। सॉफ्टवेयर कुछ नहीं होता है, कुछ गाइडलाइंस का सेट होता है, कुछ डायरेक्शंस का सेट होता है जो आपके computer को बताता है कि भाई आपको क्या करना है और कैसे करना है, ठीक है ना, what to do and how to do. आपको ये मतलब क्या काम करना है, क्या आपको प्रोसेस करना है, क्या आपको अर्थमेटिक लगाना है, यानी कि क्या आपको कैलकुलेशंस करने हैं, यहाँ पे प्लस माइनस करना है या कुछ और प्रोसेस करनी है, क्या आपको मूवी चलानी है, क्या आपको गेम खेलना है, तो वो सारा आपके सॉफ्टवेयर में लगा हुआ होता है। वो इंस्ट्रक्शंस लगी हुई होती है, इंस्ट्रक्शन वन, इंस्ट्रक्शन टू, इस तरह से आप समझो, ठीक है ना। तो ये इंस्ट्रक्शन जो होती है ये हमारे computer सिस्टम को बताती है कि आपको क्या करना है और कैसे करना है। ये भी बता, यानी कि सिर्फ यही नहीं बताई कि, कि आपको क्या करना है, what to do नहीं, बल्कि एंड how to do, कि आप इस काम को किस तरह से एग्जीक्यूट कर लोगे, किस तरह से आप अर्थमेटिक मीन लगाओगे, किस तरह से आप इसको प्लस माइनस, वो सब चीज़ें बताती है, ठीक है ना। कौन, यही सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, यही सॉफ्टवेयर हमारा बताता है computer सिस्टम को। ओके, चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मैं आपको बता दूंगा।
A software is an interface between the user and the computer hardware. अगर आपका सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो हमारा computer कुछ नहीं है। यानी कि सिंपल सी बात है कि एक बक्स होगा, फिर खाली एक बक्स होगा, ठीक है ना, जिसको हम कुछ नहीं कर सकते, जिसका कोई काम ही नहीं है हमारे computer सिस्टम का, ठीक है ना। अगर सॉफ्टवेयर नहीं होगा, क्योंकि अगर सॉफ्टवेयर नहीं होगा, इंस्ट्रक्शंस नहीं होंगी, तो हमारा काम ही नहीं निकलेगा computer से, तो फिर फ़ायदा क्या, ठीक है ना उसका। तो इसीलिए सॉफ्टवेयर एक इंटरफेस करता है, किस किस को मिलाता है आपस में, it is an interface, किसके दरमियान इंटरफेस है, ठीक है ना, एक इंटरफेस है। यहाँ पे यूज़र, यहाँ पे आप हो जो सिस्टम को चलाते हो, यहाँ पे आपका सिस्टम है, यानी कि computer सिस्टम है, ठीक है ना। यहाँ पे computer hardware, sorry computer hardware, computer system तो सारा आएगा ना। ओके, देखिए किस तरह से यहाँ पे आप हो यूज़र, ठीक है ना, यहाँ पे आपका computer हार्डवेयर, क्या क्या computer हार्डवेयर है अच्छे से पढ़ा है सर हमने, कीबोर्ड है, हमारा मॉनिटर है, वो सब चीज़ें हार्डवेयर है computer को सिर्फ, ठीक है ना, तो वो सब computer यहाँ पे हार्डवेयर है। अब इन दो को कॉम्बिनेशन में लाने के लिए कोई ना कोई इंटरफेस करेगा, यूज़र की लैंग्वेज को समझाएगा computer की यूज़र चाहता क्या है, यूज़र को किस तरह से काम करना है, यूज़र को टू प्लस टू करना है, तो ये कौन बताएगा, ये आपका सॉफ्टवेयर, ये इंटरफेस वाला चीज़, ठीक है ना, ये आपका इंटरफेस जो करता है, ये सॉफ्टवेयर आपके computer हार्डवेयर को बताता है, अरे जनाब, अरे सीपीयू साहब, चलो ये प्रोसेस आई है, ये प्रोसेस करनी है, इस तरह से प्रोसेस करना है इसको। ओके क्लियर। तो इस अब आप कभी नहीं बोलो, I hope कि आपको याद रहेगा कि सॉफ्टवेयर इंटरफेस करता है, it interface, it inter, it acts as an interface between the user and the computer hardware. Okay, और भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, हर एक चीज़ आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट मिलेगी। These are highly compiled notes, बहुत ही एसेंशियल नोट्स आप लोगों के लिए, ठीक है ना। इसको ऐड करने की मुझे नहीं लगता है कहीं पे ज़रूरत होगी, बट अगर स्टिल आप कहीं से कर पाते हो that is good, ठीक है ना, but these are very sufficient notes. Okay, software किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? कंट्रोलिंग। अरे जनाब, इसी के पास ही इंस्ट्रक्शन है, इसी के पास ही जो इंस्ट्रक्शन करता है, जो डायरेक्शन देता है, वही हमारा कंट्रोलर होता है, यही हमें बताता है क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। तो कंट्रोलर कौन रहा? सारा जो कमांड है वो किसके अंडर है? वो आपके सॉफ्टवेयर पे ही लगी हुई है, किस चीज़ को क्या करना है, इसलिए ये कंट्रोलर करता है, इंटीग्रेट करता है। इंटीग्रेटिंग मतलब आपकी जो पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, उनको इंटीग्रेट करता है और मैनेज करता है, ठीक है ना। The hardware components, hardware components को कंट्रोल कौन करता है? यानी कि सपोज यहाँ पे आपका कोई कीबोर्ड है, ओके, ये आपका हार्डवेयर है, तो कीबोर्ड से जो इंस्ट्रक्शंस आई, सॉरी कीबोर्ड अब तक इसका कोई मायने नहीं जब तक ना सॉफ्टवेयर नहीं लगा होगा, ठीक है ना। तो ये कीबोर्ड की इंस्ट्रक्शन सॉफ्टवेयर ही बता देगा computer को क्या करना है इन इंस्ट्रक्शंस को, ओके, यानी कि इसको कंट्रोल करेगा, कीबोर्ड की प्रोसेसेस को इंटीग्रेट करता है, मैनेज करता है। आगे आपको इन डिटेल ये समझ आ जाएंगे। चलिए ठीक है, यहाँ पे थोड़ा डीप हो जाता, मैं थोड़ा डाइवर्स नहीं करना चाहता हूँ इस टॉपिक को, ओके। आगे आपको हर एक चीज़ क्लैरिटी के साथ आपको समझ आ जाएगी।
अब टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर की बात कर लेंगे। अगर ब्रॉड सेंस में मैं बता दूंगा आप लोगों को, तो सॉफ्टवेयर की दो टाइप्स होती है ब्रॉड सेंस में, ब्रॉडर व्यू में मैंने आपको बता दिया, ब्रॉडर में यहाँ पे डिस्कस करता हूँ, ठीक है ना। एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, दूसरा आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। मैंने ये आपको सिंपली एक ब्रॉड लेमैन लैंग्वेज में आपको बता दिया कि सिस्टम सॉफ्टवेयर और application software are the two types of software, ठीक है। ये क्या होता है इनको डिटेल में पढ़ना है, लेकिन अगर हम थोड़ा स्पेसिफिक हो जाए, computer को थोड़ा और जाने, तो हम तीसरी टाइप को भी देखते हैं जिसका नाम है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। अक्सर क्या होता है, इस यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को सिस्टम सॉफ्टवेयर का ही हिस्सा माना जाता है, इसी का ही एक पार्ट माना जाता है, जो कि कहीं हद तक ठीक है, ठीक है ना। तो वहाँ पे आपको अगर आएगा जनरल में टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर तो, आ, तो आपको पता है टू टाइप्स, अगर थोड़ा स्पेसिफिक हुआ तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर भी एक टाइप, अलग से टाइप माना जाता है सॉफ्टवेयर की। ओके, अब देखेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है। देखिए, अब तो हमें पता है कि सर सॉफ्टवेयर क्या होता है। सॉफ्टवेयर वो इंस्ट्रक्शंस होती है that controllers, ठीक है ना, इंटीग्रेट्स your hardware, या जो इंटरफेस एक्ट करती है between the user and the hardware, computer hardware, ठीक है ना। या सॉफ्टवेयर यूँ कहे सिंपल सी भाषा में सर ये इंस्ट्रक्शंस होती है जो कि इंस्ट्रक्ट करती है हमारे computer सिस्टम को, जो कि बताती है हमारे computer सिस्टम को कि आपको क्या और कैसे करना है, what to do and how to do, ये सॉफ्टवेयर होता है। लेकिन सॉफ्टवेयर की भी टाइप्स बताया मैंने आप लोगों को। एक सिस्टम सॉफ्टवेयर ज़रूर जब सिस्टम से पता चलेगी हमें, सिस्टम से ही ये स्पेसिफाई करता है नाम कि ज़रूर इसमें सिस्टम के रिलेटेड किस तरह से हमारा सिस्टम चलेगा, किस तरह से सिस्टम रन करेगा, किस तरह से कब और सिस्टम रन करेगा, ये हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर होगा। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नाम से ही पता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का मतलब होगा कि एप्लीकेशंस के रिलेटेड किस तरह से हमारे एप्लीकेशंस रन कर लेंगे, किस तरह से एप्लीकेशन हमारे काम कर लेंगे। ओके, और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होता है, इसको हम मेंटेनेंस सॉफ्टवेयर भी बोलते हैं, जैसे कि एंटीवायरस वगैरह, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपकी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंडर आती है। ओके, चलिए सिस्टम सॉफ्टवेयर को डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। इसको, इसकी भी सब टाइप्स पढ़नी है, सिस्टम सॉफ्टवेयर की टाइप्स पढ़नी है। आहिस्ता आहिस्ता हम एक दो दिन में हम उसको भी कवर कर लेंगे। ओके, चलिए फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर अगर ब्रॉड सेंस में देखेंगे, थोड़ा इनका फ्रेमवर्क देखेंगे, ठीक है, कौन सिस्टम, कौन सा सॉफ्टवेयर किसके लिए होता है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर इंटरनल रिसोर्सेज जो भी होते हैं उसको मैनेज करता है। computer के जो भी इंटरनल रिसोर्सेज होती है, जैसे मेमोरी होता है, एलोकेशन करना मेमोरी को, ये मैनेज कौन करता है, सिस्टम, ठीक है ना, सिस्टम सॉफ्टवेयर। ओके, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर की भी बहुत सारी टाइप्स है, वो देखेंगे हमें किस तरह से काम करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर आप लोगों का। Control and coordinate the hardware and other application software.
पहले ही मैंने आपको बता दिया कंट्रोलर होता है सॉफ्टवेयर, लेकिन सिस्टम सॉफ्टवेयर कंट्रोल करता है और कोऑर्डिनेट करता है किन चीज़ों को। एक तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, याद रखना इतना इंपॉर्टेंट है हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर कि ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को भी कंट्रोल करता है और हार्डवेयर को भी कंट्रोल करता है। computer के हार्डवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को भी सिस्टम सॉफ्टवेयर ही कंट्रोल करता है। It communicates with hardware devices, जो मैंने आपको ऊपर बता दिया इंटरफेस, ये याद होगा आपको। यूज़र यहाँ पे आप हो, यहाँ पे आपका computer हार्डवेयर है जो पता नहीं, कुछ नहीं जानता, बगैर इंस्ट्रक्शंस के ये बिल्कुल फ्लॉप है। तो ये इंटरफेस एक्ट करता है, यही सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, यही सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कम्युनिकेट करता है विद the hardware devices, ठीक है ना। हार्डवेयर डिवाइसेस के साथ कम्युनिकेट करता है कि भाई आपको क्या करना है, अरे कीबोर्ड तैयार हो जाओ, इनपुट दे दो, ठीक है ना। ये कौन बताएगा? सिस्टम सॉफ्टवेयर ही। अरे मॉनिटर तैयार हो जाओ, स्क्रीन पे कुछ आउटपुट दिखाना है मुझे, ओके। तो ये सारा आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर ही बताता है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे हमने देखा कि कम्युनिकेट करता है विद the hardware devices और it connects user with hardware, जो मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है ना, यूजर हार्डवेयर के साथ कनेक्ट होता है। Application software and utility software, याद रखना। अब यूजर को एक तो हार्डवेयर, computer के हार्डवेयर से यहाँ पे आपको अच्छे से समझाऊँगा मैं, ठीक है। तो ये एक यूज़र है, ये आप हो, ये यहाँ पे आपका computer हार्डवेयर है, तो ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो ये कम्युनिकेट करवाता है आपको computer सिस्टम के साथ, computer सॉफ्टवेयर के साथ, ओके। नेक्स्ट is that कि ये अब computer में कुछ एप्लीकेशन इसको रन करनी है, उसके लिए भी क्या करता है, ये यूज़र को कनेक्ट करता है। सॉफ्टवेयर ही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तक ले जाता है। कौन सा सॉफ्टवेयर? सिस्टम सॉफ्टवेयर ही यूज़र को एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के तक ले जाता है, ओके। चलिए नेक्स्ट is that. और याद रखना हमेशा बहुत ही इंपॉर्टेंट, कंट्रोलर ऑफ computer किसको बोला जाता है, ये जो लाइन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कंट्रोलर ऑफ computer किसको बोला जाता है? सर सिस्टम सॉफ्टवेयर को। System software is also known as controller of computer. और याद रखना it is less noticed, अगर आपको एग्जामिनेशन में आएगा इनमें से लेस नोटिस मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन है? सिस्टम सॉफ्टवेयर। याद रखना सिस्टम सॉफ्टवेयर, क्योंकि हर बार देखो सपोज आपका फ़ोन है, ये भी एक computer सिस्टम ही है, ठीक है ना, इस पर भी सॉफ्टवेयर लगे हुए हैं। सपोज आपके पास एंड्रॉयड का सॉफ्टवेयर है, सिस्टम सॉफ्टवेयर, ओके, तो आप इसको बार बार नोटिस नहीं करते हो। By the way in the rare case जब आप अपना मोबाइल स्विच ऑफ करके ऑन करते हो तब ही आपको लगता है हाँ भाई मैं भी एंड्रॉयड का फ़ोन यूज़ करता हूँ, ठीक है ना, मेरे पास भी एंड्रॉयड सिस्टम सॉफ्टवेयर है। लेकिन आप ज़्यादा नोटिस किसको करोगे? जिसके ऊपर आप काम करते हो, ठीक है ना। अब वो आगे देखेंगे, वो उस सॉफ्टवेयर को हम क्या बोलते हैं। और याद रखना सिस्टम सॉफ्टवेयर ही आपके computer को फंक्शनल बनाता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर ही आपके computer को फंक्शनल बनाता है। अगर सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो ये हमारा computer सिस्टम एक डब्बा होगा, खाली बक्स होगा, ओके। चलिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात कर लेंगे, नेक्स्ट टाइप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसको एंड यूज प्रोग्राम बोलते हैं। अरे क्यों नहीं बोलेंगे, क्योंकि यूज़र तो असल में रियल वर्क एंड इसी पे ही करता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में ही करता है। आप इस वक्त यूट्यूब के थ्रू मुझे एक्सेस कर पाते हो, मेरे लेक्चर को ब्राउज कर पाते हो, ओके। तो मतलब यूट्यूब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है ना। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आपका एंड वर्क होता है, यानी कि आपको जो मोटिव होता था, था वीडियो देखना, वो आपने कहाँ पे देखा, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में। यानी कि ये कुछ इस तरह से सॉफ्टवेयर होते हैं जो एप्लीकेशन, जिसको हम एंड यूज़ प्रोग्राम्स बोलते हैं, ठीक है। तो इस पर यही इंस्ट्रक्शंस होती है कि एप्लीकेशन किस तरह से काम करेगी। It helps user to perform sing, ओ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना, it helps user to perform single और मल्टीपल टास्क, लेकिन these are application software are always designed for specific use. इनका स्पेसिफिक पर्पस होता है, स्पेसिफिक यूज होता है। सपोज आपने कोई गेमिंग बनाई, ठीक है ना, आपकी, आपके पास कोई गेम की एप्लीकेशन है, कोई भी सपोज पबजी आप खेल रहे हो, तो ये स्पेसिफिक इसका जो सॉफ्टवेयर बना है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर स्पेसिफिक बना है इसी पबजी के लिए, ओके। इस पर आप यूट्यूब नहीं चला सकते, ओके। तो इस बात को आप समझ लीजिए, ओके, कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपका स्पेसिफिक पर्पस के लिए बना होता है। It enables the user to interact with a computer. और यहाँ पे क्या होता है, देखिए यहाँ पे रियल वर्क होता है, जैसे मैंने आपको अभी बता दिया, आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे जाना है तो आप वहाँ पे अपना वर्क करोगे, वही रियल वर्क हुआ। आप एम एस वर्ड पे कुछ लिख रहे हो, ठीक है ना, तो रियल वर्क आप जहाँ पे कर रहे हो तो वो किस कहाँ पे कर रहे हो, वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में कर रहे हो। सपोज मैंने एम एस वर्ड खोला, ठीक है ना, वो आगे पढ़ना है हमने, ये सारे Word, Excel, PowerPoint presentation सारे कुछ हमें आगे पढ़ना है, ओके। तो एम एस वर्ड पे मैंने जो काम किया वो तो मैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पे हूँ, मैं एप्लीकेशन पे हूँ, एम एस वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ओके। चलिए फिर आगे, तो रियल वर्क एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में ही होता है, ना कि आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर में। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में मैंने आपको बता दिया, इनको मेंटेनेंस सॉफ्टवेयर भी बोला जाता है। ये हेल्प करते हैं मेंटेनेंस टास्क, जैसे एंटीवायरस है। और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, इसको लोड किया जाता है आपकी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को जब आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर लोड होता है, उसी टाइम इसको भी लोड किया जाता है, इस प्रोग्राम को भी। किस प्रोग्राम को? यूटिलिटी प्रोग्राम को या यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को, ओके। तो इसमें क्या हमें हेल्प मिलती है, कभी हमें कोई फ्रेगमेंटेशन करनी होगी अपने डिस्क्स को, ठीक है ना, कंप्रहेंशन करनी होगी, डिस्क फॉर्मेटिंग करनी होगी, इन चीज़ों में यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हमें मदद करता है, ओके। तो अब आगे बढ़ेंगे हम, अब सिस्टम सॉफ्टवेयर की टाइप्स देखेंगे, किस तरह से हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर काम करता है। तो चलिए अब इसकी टाइप्स देखेंगे। यहाँ पे आप ऐड करना, यहाँ पे मैं, मैंने नहीं लिखा है, ठीक है ना, आप लिख लो यहाँ पे। Number first is operating system. Operating system system software की एक टाइप है, ठीक है ना। पूरा का पूरा operating system software system software नहीं है, बल्कि सिस्टम सॉफ्टवेयर के और भी कुछ कंपोनेंट्स है।
Next is that second पे लिखो आप यूटिलिटी प्रोग्राम्स, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया कि यूटिलिटी प्रोग्राम्स को हम कभी कभार सिस्टम सॉफ्टवेयर में ही रखते हैं, ओके, जब हम ब्रॉडर सेंस में देखेंगे। Next is that device drivers लिखना, डिवाइस ड्राइवर्स, डिवाइस ड्राइवर्स जो आपके डिवाइस को ड्राइव करते हैं, okay. Number four language translators, ठीक है। नंबर फिफ्थ आप लिखो लिंकर, और नंबर सिक्स आप लिखना लोडर। ये आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ओके, ये आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर है। चलिए फिर ऑपरेटिंग सिस्टम, सबसे पहले सिस्टम सॉफ्टवेयर में पहली टाइप हमने देखा ऑपरेटिंग सिस्टम की। अब इसको तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, आपके सिलेबस में बता दिया है डिटेल में, इसकी नॉलेज चाहिए हमें, ओके। अब हम भी इसको डिटेल में पढ़ लेंगे। चलिए, it's a program that acts as an interface between a computer user and computer hardware. Sir पहले ही आपने बता दिया, और ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम का ही काम होता है। It performs all the basic tasks and controls, यानी कि याद रखना ऑपरेटिंग सिस्टम जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ओके। तो ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है जो आपके पूरे सिस्टम को ऑपरेट करता है, आप यूँ मानिए, इसीलिए नाम ऑपरेटिंग सिस्टम रखा है। Performs all the basic tasks and controls the peripheral devices. Peripheral devices क्या होते हैं? आपके इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस, इनको हम पेरिफेरल डिवाइसेस भी बोलते हैं। एग्जाम में पूछा जाएगा। Next name of another name for the input output devices is या पेरिफेरल डिवाइसेस, या पेरिफेरल डिवाइसेस का दूसरा नाम क्या है? Input output devices, okay. चलिए, ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज करता है, ये मैनेजर होता है, इसको भी याद रखना। ऑफ ऑल सिस्टम रिसोर्सेज, जो भी सिस्टम के रिसोर्सेज है एलोकेट करना, डी एलोकेट करना, उन सब चीज़ों को ऑपरेटिंग सिस्टम अच्छे से मैनेज करता है। और यहाँ पे मैंने आपको ब्रीफली बता दिया है सारा कुछ एग्जामिनेशन में, यहाँ से भी मार्क्स ये ना क्वेश्चन बन सकता है, इन चीज़ को आप पढ़ो, ठीक है ना, बहुत ईजी है। मेमोरी मैनेजमेंट करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, प्रोसेस मैनेजमेंट करता है, डिवाइस मैनेजमेंट करता है। आगे मैंने थोड़ा डिस्कशन भी इसके बारे में लिखा है, ये आप इस नोट्स में आप पढ़ सकते हो, ठीक है। कहीं पर समझ नहीं आएगा तो वो बताना। बहुत important point, job accounting, it acts as a job accounting, इसको अकाउंटेंट बोला जाता है, किसको? ऑपरेटिंग सिस्टम को अकाउंटेंट भी बोला जाता है, ओके। चलिए, और आप याद रखना computer can not boot without operating system. Boot का मतलब होता है ऑन नहीं हो सकता आपका computer और इस पर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं हो, क्योंकि ऑन करने के लिए भी प्रोसेस चाहिए, ऑपरेट करना है तो वो कौन बताएगा? वो ऑपरेटिंग सिस्टम ही बताएगा, अरे जनाब इस तरह से ऑन हो जाओ, ये बटन पावर बटन प्रेस किया आपका मोबाइल ऑन हुआ। तो वो कौन बताता है कि वॉल्यूम बटन से क्यों नहीं होता है ऑन? क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम में वो चीज़ें फिक्स कर रही होती है कि इस बटन से इसका ये होना है, इस बटन से ये ऑन होगा, बूट होगा, इस बटन से वॉल्यूम अप होगा, वॉल्यूम राइज होगा, वॉल्यूम लो होगा, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आप जहन में रखेंगे। अब मुझे यकीन है कि आप लोगों को एक फ्रेमवर्क आया होगा computer किस तरह से काम करता है आप, क्योंकि बहुत ही आपके मतलब बहुत ही ईजी ये टॉपिक है, क्योंकि आप डेली यूज़ में इसको भी डेली यूज़ ही करते हो इसका, ओके।
अब type types of operating system, चलिए टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम में सबसे पहले यानी कि हमने क्या देखा, देखो यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन होगा। सिस्टम सॉफ्टवेयर हमने पढ़ा सर, सिस्टम सॉफ्टवेयर में बहुत सारे टाइप्स पढ़ी, उसमें से एक इंपॉर्टेंट टाइप थी ऑपरेटिंग सिस्टम, और ऑपरेटिंग सिस्टम की अब बहुत टाइप्स मिलेंगे आपको। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम की ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरह से काम करता है, time sharing operating system, multi programming, multitasking, ये सब चीज़ें हमें अब डिस्कस करनी है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने जा रहा है। चलिए टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, सबसे पहले मैंने आपको बता दिया बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। अरे सर हमने बहुत सारे ऐसे कंप्यूटर सिस्टम देखे जहाँ पे बैच इसमें काम होता है। समझ नहीं आया आप लोगों को तो मैं यहाँ पे समझाता हूँ। चलिए यहाँ पे क्या होता है, user of batch operating system do not interact with computer directly. जिस तरह से हम इस वक्त इंटरेक्ट करते हैं अपने सिस्टम से, बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में जिन सिस्टम में बैच ऑपरेटिंग लगा होता है वहाँ पे ऑपरेटर होता है, एक ऑपरेटर होता है और यूज़र जो होता है ना, मतलब जैसे कि जिसको काम करना है, ज़रूरी नहीं कि वो डायरेक्टली कम्युनिकेट करेगा आपके कंप्यूटर से। कैसे सर, कैसे? तो मैं आपको एक याद दिलाऊँ, एक ट्रेडिशनल जो कन्वेंशन था। देखिए जब भी आप बैंक में जाते हो वहाँ पे आपको किसी को पैसे जो है ट्रांसफ़र करना होता है, ओके, तो आप क्या करते हो, वहाँ पे वो पेन स्लिप देते हो, तो वो क्या करता है, वो जमा करता है, इकट्ठे करता है पहले 10-15 ट्रांजैक्शंस को, फिर एक साथ उसको क्या करता है, ऑपरेट करता है, ओके। तो वो बैच इसमें, यानी कि बैच क्या होता है, it is a similar task, ठीक है ना, सिमिलर टास्क, बहुत सारे टास्क, सिमिलर टास्क को हम जमा करते हैं। सपोज ये एक बैच बन गया तो ए वाला बैच, ठीक है, ये दूसरा बैच है आपका, दूसरा टास्क है। तो कंप्यूटर को बताया जाता है कि आप पहले इस बैच को कंप्लीट करो, उसके बाद इस बी वाले बैच को कंप्लीट करो। यानी हम यूँ कहे कि यहाँ पे बैचेस बना के काम किया जाता है, ऐसा नहीं कि हमारा सीपीयू जो है पहले ए का थोड़ा काम कर लेगा फिर बी का, नहीं, इसको ए का पूरा का पूरा काम करना है, तब तक बी का, बी को वेट करना है, ओके। तो यहाँ पे बैच ऑपरेटिंग सिस्टम बैचेस में काम करता है यूज़र, और मैंने आपको बता दिया कि बैंक्स में हमने देखा है तो नेफ्ट आपको मिलेगा, ठीक है ना, ओके, फंड ट्रांजैक्शन जो इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांजैक्शन होता है, ओके, यूनिक्स भी इसकी एक एग्जांपल है। अब इसकी डिसएडवांटेज क्या है, मैंने आपको बता दिया डिसएडवांटेज क्या है सर। यहाँ पे बैचेस में तो हमें वेट करना होगा, तो मतलब प्रोसेस जो है ये बहुत स्लो है, और जब भी ऐसा काम होता है तो सीपीयू आइडल रहता है, ठीक है ना, तो सीपीयू आइडल कंडीशन में रहता है, बैठ के रहता है कभी कभार। क्यों, किस तरह से, थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा मैं लेकिन बताता हूँ आपको। देखो समझने की कोशिश करो इस चीज़ को। ये एक बैच आया, ये दूसरा बैच आया, तो ए बैच और बी बैच, सीपीयू के पास टास्क आया ए वाला बैच, तो अब ए वाला बैच को प्रोसेस कर रहा है सीपीयू। अचानक से इस बैच में एक ऐसा काम पड़ा कि अरे इसको आउटपुट देना है, इस वाले चीज़ को सपोज पेज थ्री को आउटपुट देना है मुझे, तो अब सीपीयू शिफ्ट हुआ आउटपुट देने में, तो प्रोसेसर सीपीयू का खाली रहा, क्योंकि अब ये बी बैच उठाता लेकिन नहीं उठा पाता, क्योंकि बैच ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है भाई। यहाँ पे पहले ए को पूरे तरह से आप कंप्लीट करो फिर बी में जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ टाइम के लिए सीपीयू आइडल भी रह सकता है, ओके। तो ये था आपका बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। अब यहाँ पे मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, देखो इस चीज़ को समझ लो। यहाँ पे मल्टी प्रोग्रामिंग का मतलब होता है कि यहाँ पे सीपीयू को आइडल रहने नहीं दिया जाता है। क्या होता है, सपोज यहाँ पे processor, process one, process two, process three, process four आपके computer के पास आए, अरे जनाब हमें चार ऑपरेशंस करने हैं। सीपीयू यहाँ पे बैठा है, सीपीयू बोला है मैं क्या करूँ, मैं एक प्रोसेस को कर सकता हूँ, एक टास्क को उठाता हूँ। तो सीपीयू ने उठाया पहले पी वन प्रोसेस को, ठीक है ना, पी वन प्रोसेस को सीपीयू ने उठाया, अब एग्जीक्यूट करने लगा। तो इसमें एक कमांड आई कि इसको भाई आउटपुट देना है। जो ही ये लगा सीपीयू की कि आउटपुट देना है मुझे, तो ये इसको पता है इस टाइम में मैं कुछ दूसरा काम करूँ। इसने पी टू का जो पी टू का जो, अ, टास्क है उसको भी प्रोसेस करना स्टार्ट किया, क्योंकि ये आइडल रहना नहीं चाहता यहाँ मल्टी प्रोग्रामिंग में, इसलिए मल्टी प्रोग्रामिंग नाम है कि बहुत मल्टी प्रोग्राम कर सकता है एट ए टाइम, ठीक है ना। यहाँ पे आउटपुट भी देता है, यहाँ पे प्रोसेस भी करता है किसी टास्क को, okay, this is multi programming, okay. लेकिन यहाँ पे क्या बात है, वेट टाइम जो होता है for the job is high, okay. उसके बाद इस डिसएडवांटेज को ओवरकम करने के लिए हमारा टाइम शेयरिंग आएगा, और आगे आप देखोगे रियल टाइम शेयरिंग। फर्क है टाइम शेयरिंग और रियल टाइम शेयरिंग में। टाइम शेयरिंग का दूसरा नाम होता है multitasking operating system, multitasking operating system. अरे जनाब इस पे क्या होता है, इस पे कुछ नहीं होता है, सेम मल्टी प्रोग्रामिंग जैसा है, इसी की एक्सटेंशन, इसी की एक्सटेंशन है, ठीक है। इस पे क्या होता है, इस पे अगर सीपीयू के पास P one, P two, P three, P four task आया तो सीपीयू यहाँ पे है, इसने देखा पी वन, ठीक है ना, पी वन का टास्क इस पे थोड़ा टाइम शेयर करता है ये कि मैं इसको चार मिनट दूँ, इसको पाँच मिनट में कंप्लीट करूँ, इसको छः मिनट में, इसको सात मिनट में। सपोज अगर चार मिनट में आपका पी वन टास्क कंप्लीट नहीं हुआ तो ये शिफ्ट करेगा फिफ्थ मिनट में, ये पाँचवें मिनट में जाएगा यहाँ पे पी टू, पी टू के पास कि बायो आ जाओ, अब आपका काम करना है, इसका तो कुछ काम रहेगा, इसको मैं नेक्स्ट शेड्यूल में कर लूँगा, ठीक है। लेकिन पी टू के पास जा रहा है तो इस तरह से काम करेगा कि टाइम शेयर करता है, जो भी टास्क होगा P one, P two, P three इनमें टाइम डिस्ट्रीब्यूट करता है, ओके। तो उसके हिसाब से ये काम करते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मेंटेन किया है, ओके। नोट्स बना लिए है आप लोगों के लिए, आप इससे पढ़ सकते हो, ओके। चलिए, तो इसमें भी क्या होता है, इसमें भी क्या आपका सीपीयू आइडल नहीं रहता है, सीपीयू कीप्स वर्किंग एग्जीक्यूटिंग, ठीक है ना। तो सीपीयू यहाँ पे भी आइडल नहीं रहता है, okay. The CPU executes multiple programmers by switching among the programmers. तो स्विच करता है P one, P two, P three, P four के दरमियान सीपीयू स्विच करते रहता है, okay. P one, P two, P three. तो सीपीयू यहाँ पे है, कभी पी वन के पास जाएगा, कभी, कभी पी टू के पास, कभी पी थ्री के पास, अगर इनका टाइम मीट नहीं हुआ। तो इसकी भी एग्जांपल है लाइनक्स। इन सब चीज़ों को हमें डिस्कस करना है, इनको अलग से यूनिक्स, लिनक्स, लाइनेक्स, ठीक है ना, इन सब चीज़ों को हमें पढ़ना है, अलग से पढ़ना है, ओके। तो इसकी डिसएडवांटेज होती है लेस रिलायबिलिटी होती है और प्रॉब्लम ऑफ डेटा कम्युनिकेशन का होता है आपके टाइम शेयरिंग में, ओके। अब अगर कोई आपको मेन डिफरेंस बता देगा, अरे भाई मल्टी प्रोग्रामिंग और टाइम शेयरिंग में मेन डिफरेंस क्या है, आप ये बताना कि मल्टी प्रोग्रामिंग में सर टाइम का पता नहीं होता है, बस सिर्फ सीपीयू आइडल नहीं रहता है, ठीक है ना। यहाँ पे मेन फोकस होता है सीपीयू आइडल नहीं रहता है। टाइम शेयरिंग में जनाब यहाँ पे टाइम शेयर किया जाता है बिटवीन द प्रोसेसेस, और जब भी कोई टाइम मतलब बराबर हुआ तो नेक्स्ट सीपीयू शिफ्ट करता है नेक्स्ट टास्क की ओर से, ठीक है ना। Thank you very much, thank you a lot. बहुत अच्छे से आपको आज का सेशन समझ आया होगा, तो कीप सपोर्टिंग अस और लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you very much, thanks a lot.